कि वो आकर नशीन हुआ, मेरे जिस्म पर आँखों में एक अजब सी प्यास थी उसके, मुझसे कहने लगा, तुम्हें चाहता हूँ मैं सुन रही थी बाते उसकी, वो कहने लगा, कि मेरी शकल सूरत में कोई आब नहीं कि मेरी शकल सूरत में कोई आब नहीं, तुम्हारे महबूब की अराइश के क्या कहनें, शायद मुझ में वो बात नहीं करीब तो मेरे भी है, तू सच कह रहा हूँ, बस तेरी रूखे ही मैं पास नहीं मैं उसे दुनिया जहां से छुपाने लग जाती, तू पागल सा होकर कहता, कि हाँ हाँ, अजीज नहीं हूँ तुम्हारा, हाँ मैं अजीज नहीं हूँ तुम्हारा, तो इतराज करो और दूर रखो ये निगाह तुम कुछ गिनती के पल बचे हैं मेरे पास, बस देख लेने दो ये चहरा मुझे बे बनातू दम तोड ही जाओंगा, दम तोड ही जाओंगा, बहुत जल्द मैं, क्यों वक्त से पहले देती हो, मरने की वज़ात एक तरफा आशिक था मेरा, था अफसोस तो उसके सीने में भी बरा, इसी अफसोस में मचलता था, वो मेरे महबूब से चलता था मैंने भी नफरत तो खूब करी उससे, पर हश्र उसका देख कलबो जिगर रूठ तो जाता था उससे वो आया था, वो आया था, खूनी आपे चश्म आखों में लिये, अपनी आखरी सांसे हाथों में लिये कुछ वक्त को मुझ में जिन्दा रहा, वो मेरी मुहबबत में शर्मिन्दा रहा, बेकत्र था, बेपरवा था, पर जखमी था, वो भी कहीं, बेवजह तो बेपरवा कोई होता न मैंने फिर भी उसका खयाल करा, मैंने फिर भी उसका खयाल करा, रोज उससे सवाल करा, कि अब कैसे हो, अब कैसे हो, वो बड़े दिन तो खामोश रहा, फिर एक दिन मुझे मेरी महबूब की आदों में लिपट कर रोता देख, मुस्कुरा कर मुझ से कहने लगा, कि तुम और तुम्हारा महभूब, कि तुम और तुम्हारा महभूब कमभगत एक जैसे ही, तुम भी तो मेरा इतना खयाल, मेरे वजूद को एक दिन खत्म करने के लिए ही रख दिया। तुम्हारा महभूब, कि तुम्हारा महभूब, कि तुम्हारा निया।